नमस्कार दोस्तों, TMT update India YouTube channel पर आपका स्वागत है। अंडमान सागर के ऊपर बना चक्रवाती तूफान मोचा फिलहाल दक्षिण पूर्व बंगाल की खाड़ी के ऊपर सक्रिय है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक यह तूफान उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ेगा और आज यानी 11 मई की सुबह तक एक गंभीर चक्रवात के रूप में बदल जाएगा। इसके अगले दिन यानी 12 मई की सुबह तक वह बहुत गंभीर चक्रवात बन जाएगा। इसके बाद उस तूफान के उत्तर पूर्व दिशा में फिर से मुड़ने की संभावना है। फिर यह चौदह मई की दोपहर तक दक्षिण पूर्व बांग्लादेश और उत्तरी म्यांमार तट के बीच भारी बारिश होगी। देश में ऐसा रहेगा मौसम मौसम हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दक्षिण आंतरिक कर्नाटक और तेलंगाना में एक या दो स्थानों पर हल्की बारिश होगी। केरल और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है और एक या दो स्थानों पर भारी बारिश भी हो सकती है। गंगीय पश्चिम बंगाल के एक या दो इलाकों में लू चलेगी। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, सिक्किम, पूर्वी असम, छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सों, उड़ीसा, कर्नाटक, मध्य महाराष्ट्र और तमिलनाडु में हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। अगले 24 घंटों में उत्तर पश्चिमी, मध्य और पूर्वी भारत के दिन का तापमान और बढ़ेगा। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह मध्यम से भारी बारिश से होने की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। अंडमान सागर और बंगाल की दक्षिण पूर्व खाड़ी में समुद्र की स्थिति बहुत खराब रहेगी। लहर की ऊंचाइयाँ बहुत अधिक होगी। 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार के बीच बीच में 70 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से भी तेज हवाएं चलेगी। बात करें देश की राजधानी दिल्ली में मौसम कैसा रहेगा, तो इस मौसमी बदलाव की वजह से कर्नाटक, केरल, दक्षिण मध्य महाराष्ट्र और अरुणाचल प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश होगी। वहीं असम, तमिलनाडु के सिक्किम भागों और तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में एक दो स्थानों पर हल्की बारिश संभावना है। दिल्ली एनसीआर में अगले पाँच दिनों तक तापमान बढ़ता रहेगा और मौसम गर्म रहेगा। इस महीने पंद्रह मई के बाद लू चलना शुरू हो जाएगी। धन्यवाद।